मध्य प्रदेश के विदिशा जिले के लटेरी तहसील के अंतर्गत आने वाले आनंदपुर गांव में एक 60 फीट गहरे बोरवेल में 9 वर्ष का बच्चा गिर गया, जिसके बाद घटना की सूचना मिलते ही विदिशा कलेक्टर समेत स्थानीय प्रशासन की टीम घटनास्थल पर पहुंचे और वहीं मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल से NDRF की टीम भी बच्चे के रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए आनंदपुर गांव में पहुंच चुकी है और साथ इस घटना पर सीएम शिवराज सिंह चौहान नजर बनाए हुए हैं। बता दें कि बोरवेल में गिरे सात साल के बच्चे को 18 घंटे से ज्यादा हो गए हैं। पुलिस और NDRF की टीम 14 मार्च सुबह साढ़े ग्यारह बजे से रेस्क्यू में जुटी है। चार जेसीबी और तीन पोकलेन मशीन रात भर खुदाई करती रही। 15 मार्च सुबह तक बोर के समानांतर 50 फीट खुदाई की गई। तीन फीट टनल बन चुकी है, दो फीट टनल और बनाना है। बता दें कि हादसे का शिकार नौ वर्षीय बच्चे का नाम लोकेश अहिरवार है। लोकेश के माता-पिता खेत में मजदूरी का काम करते हैं। तेरह मार्च की सुबह भी लोकेश के माता-पिता खेत में चना कटाई करने का काम करने गए थे। यहाँ लोकेश अपने बड़े भाई और अन्य साथियों के साथ ही खेत की पाल पर खेल रहा था और इसी दौरान वहां बंदरों का झुंड आ गया, जिससे डरकर सभी बच्चों ने दौड़ लगा दी। सभी बच्चे घबराकर अलग-अलग दिशाओं में भागे। वहीं लोकेश ने नजदीक के धनिया के खेत में दौड़ लगा दी। वहां खेत में खुले पड़े दो फीट चौड़े और करीब 60 फीट गहरे बोरवेल में वो जा गिरा।